तो एगाइस इस वीडिव हम देखेंगे कि नीट 2022 के जो एक्जाम हुआ है उसमें इस बार का कट-off जो है वो कितना रहेगा और अगर आपका 500 के अप्रॉक्स में नंबर है तो आपको कितने कॉलेज जो है वो कॉलेज मतलब की कौन समझे लेगा अगर आपका 500 नंबर है तो देखें इस बार का जैसे कि physics का पेपर बिजो हाड नहीं था बहुत इजई था बालोजी का पेपर मॉडरेट टाईप का था। ऐसलिए कहा नहीं सकते हैं कि इस बार का फेपर एक्दम एक्स्ट्रीम्ली हाड लेटल गा था तहो आल अल वर अगर कह तो इस जो नीट का एक्जाम का जो पेपर था वो लगबग मॉडरेट ही था ठीक है मनलब कि सब कोई कर सकता था और सब कोई नहीं भी कर सकता था तो कई सकते हैं फिर कई सारे लोग को 500 प्लस नमबर कितने लोग के 550 प्लस नमबर है तो उसमें क्या करना है आप लोग को जिसका देखिए 600 जिसका प्लस है कट आफ वाली वीडियो पड़ी हुई है चैनल पर आपर जाकर कर देख सकते हैं तो 600 प्लस है उनका तो कन्फार्म है कि उनको कॉलेज मिलेगा ठीक है 100% मिलेगा और जिनका 500 प्लस है उन लोग के लिए जो है वह कंडीशन है कंडीशन क्या क बड़ी किसी प्लस सिर्फ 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 एस सी याफिर स्ट है तो 450 या फिर 500 प्लस मिलेगा जनल्रावले को मिलेगा उनकी मतलब कि या तोおम नका यूनका है तो एकर हैं कर्वाले है तो युझाught फिर सैलेक्शन हो है जा फिर अगर कोई कि है समय और प्रहूर्स पर सलेक्शन हो जाए गाह। 2 इंगर को यहाधी फॉर सलेक्शन हो जाए गाएया जाफ। श्र इसन अनुवा शरत और पर वह स्थ हो झायो सरह जाए ठेınt, आपनि के लिए असippy कम समझने इस स्था कि नश्यक्ष अफय को 480 या फिर 485 490 तक भी सेलेक्शन हुए हैं तो आप अगर 500 है और SCST या फिर फिसकल हैंडीकेय पर चाहिए कोई भी कटेग्री हुई तो आपका सेलेक्शन जो है वो पक्का हो सकता है 100 पर्जेंट है ठीक है तो मिलते हैं अगली वीडियो में थैंक्यू